अफसोस हो रहा है, परेशानी हो रही है, टेंशन हो रहा है, मगर क्यों? आपकी टीम अच्छा खेल के हारी है, आपकी टीम लड़के हारी है। बैटिंग में क्या इश्यूज थे, पाकिस्तान की अप्रोच में क्या इश्यूज थे, इन पर बात की जा सकती है, मगर अपने दिल पर हाथ रखकर खुद से एक बार पूछें, क्या पाकिस्तान के अलावा कोई और टीम 137 पे इतना फाइट कर सकती थी? इंग्लैंड ने क्या पाकिस्तान को आज मौका नहीं दिया? जो इंग्लैंड आज चैंपियन बना, बेन स्टोक्स ने आउटस्टैंडिंग बैटिंग कर दी और जब जब इंग्लैंड ने बड़ा किया है तब तब बेन स्टोक्स खड़े रहे। मगर अपने दिल पे हाथ रखकर एक बार फिर ये भी दिल से पूछें, क्या इंग्लैंड ने आज पाकिस्तान को मौके नहीं दिए? यही एक सौ सैंतीस अगर 155 या 160 होता तो क्या ये टीम मैच नहीं जीत सकती थी? बिल्कुल जीत सकती थी। सब कुछ किस्मत पर नहीं डाल देना चाहिए, लेकिन आज पाकिस्तान टीम की किस्मत ने साथ नहीं दिया, इस बात पर भी किसी को शक नहीं होना चाहिए। इंग्लैंड ने बॉलिंग बड़ी ज़बरदस्त की, बड़ा ज़बरदस्त वो प्लान बना के आए थे पाकिस्तान के अगेंस्ट, और जो एग्जीक्यूशन सैम करन की तरफ से बॉल के साथ हमें नजर आई बहुत ही आउटस्टैंडिंग थी। इंग्लैंड ने स्ट्रेटजी और प्लानिंग में पाकिस्तान टीम को पीछे छोड़ा, लेकिन पाकिस्तान टीम जब एक मौके पर सेटल हो गई थी तो थोड़ा सा बाबर को रिस्पॉन्सिबली वहां पर खेलना चाहिए था, शायद इफ्तिखार को थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबली खेलना चाहिए था, थोड़ी सी इनोवेशन शो करनी चाहिए थी, शान मसूद का साथ देना चाहिए था। और आखिर में जो खास तौर पर पाकिस्तान टीम ने 24 में से 12 डॉट बॉल्स खेली हैं, उन 12 बॉल्स में अगर 15 रन भी आ जाते और ये टारगेट 150 प्लस हो जाता, शाहीन एंड में अनफिट ना होते, तो आप ये मैच जनाब यहाँ पर भी जीत गए थे। तो मैं तो खुश हूँ पाकिस्तान टीम के एफर्ट से, मैं तो प्राउड हूँ पाकिस्तान टीम के एफर्ट से। ये जो छोटी-छोटी गलतियाँ की हैं ये हर टीम से होनी होती हैं यार, ऐसी गलतियाँ कोई भी टीम ऑन the day कर सकता है, लेकिन ये कोई इतनी मेजर गलतियाँ नहीं थी सवाए डॉट बॉल्स खेलने के। अगर आप 15 डॉट बॉल्स कम खेलते, उन पे आप 15 रन बना लेते, तो शायद ये टारगेट वो होता कि बेन स्टोक्स भी परेशान हो सकते थे। बटलर को जिस तरीके से आउट किया, जिस तरीके से शाहीन ने बॉलिंग की और हेल्स को आउट किया, हारिस ने बटलर को आउट किया, सॉल्ट को आउट किया, हारिस का भी एक इंटेंट नज़र आ रहा था। एक छोटी सी गलती कप्तानी में बाबर से हुई कि उन्होंने शाहीन का तीसरा ओवर नहीं करवाया। शाहीन को शुरू के 10 ओवरों में ही तीसरा ओवर भी करवाना था। आप टारगेट डिफेंड कर रहे थे एक सौ सैंतीस का, मैं ज़्यादा क्रिटिसिज्म नहीं करूंगा। वहां पर आपके पास सिर्फ एक ही तरीका था कि आप इंग्लैंड के सारे खिलाड़ियों को आउट कर दें तो ही आप ये टारगेट चेस का डिफेंड कर सकते थे। वहां पर आपने शाहीन को रोक कर रखा। अब वो किस्मत की मैं बात कर रहा हूँ कि शाहीन ने कैच अच्छा लिया, लेकिन उनकी नी जो है वो ग्राउंड पर हिट हुई और शाहीन जो है वो ग्राउंड से बाहर चले गए। लेकिन अच्छी बात यह है कि अभी पाकिस्तान ने वाइट बॉल क्रिकेट नहीं खेलनी 2 से 3 महीने, अब डायरेक्ट पीएसएल ही वो खेलेंगे।
और न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे सीरीज़ है जनवरी में, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 50 ओवर में ये अभी शाहीन को डालेंगे जब तक वो फुल रिकवर हो जाए। टेस्ट सीरीज़ तो वो खेलेंगे नहीं। तो शाहीन अगर इंजर्ड भी हो गए तो उनके पास अब टाइम है कि दिसंबर जनवरी वो आराम से दो महीने रेस्ट करें, ढाई महीने रेस्ट करें, अपना ट्रीटमेंट करवाएं, प्रॉपरली रिकवर हों, फिर पाकिस्तान सुपर लीग में आए। और देखें अगर लाहौर कलंदर किसी और को कप्तान बना सकता है तो बना दे। शाहीन को देख देख के कुछ मैचेस खिलाए, ज़रूरी नहीं है कि शाहीन को कप्तान बना के सारे मैचेस खिलाए जाएं। Back to today's game, Ben Stokes की ब्रिलियंट परफॉर्मेंस, फिर अगर मैं बात करूं सैम करन की ब्रिलियंट, फिर आदिल रशीद की जो बीच में बॉलिंग था उसने इम्पैक्ट क्रिएट किया जिसकी वजह से इंग्लैंड आज जीता। लेकिन पाकिस्तान टीम की अगर आप बात करें तो ऑल इन ऑल छोटी छोटी गलतियां थी इस टीम की, कोई मेजर या बेसिक फॉल्ट मुझे आज नज़र नहीं आया सवाए बैटिंग की अप्रोच के। तो Pakistan team proud of you, जो भी आपने किया बहुत आपने अच्छा किया। अब कल या परसों बात करेंगे कि जो बाबर आजम मिडिल ऑर्डर पर बात कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वो भी सच सामने आएगा। लेकिन अभी के लिए पाकिस्तान टीम को सपोर्ट करें, बैक करें, लड़के अच्छा खेलें यार, लड़कों ने फाइट की है।